हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल babies world India के educational series में। और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बच्चों से डेली बात करने वाले कुछ इंग्लिश के sentences. So let's get started. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो प्लीज़ इसे शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब आप अपने बच्चे को पास में बैठने के लिए कहते हो तो कहना है सिट हियर, यहाँ बैठो, सिट हियर। कहीं दूर जाने के लिए कहते हो तो गो देयर, वहाँ जाओ, गो देयर। टेक इट, इसे लो, टेक इट, इसे लो। चलो चलते हैं, इसको कहेंगे लेट्स गो। लेट्स गो मतलब चलो चलते हैं।
जब आपका बच्चा आपसे कहता है ना मैं खेल रहा हूँ, तो वो कहेगा आई एम प्लेइंग। मैं खा रहा हूँ, आई एम ईटिंग। मैं वॉक कर रहा हूँ, मैं पैदल चल रहा हूँ, इसको कहेंगे आई एम वॉकिंग। अगर आप बच्चे को कोई चीज़ सिखा रहे हो बुक में दिखा के या फिर हाथ में लेके कोई चीज़ बता रहे हो, फॉर एग्जांपल एक बॉल दिखाते हो तो कहते हैं ना ये एक बॉल है, तो कहेंगे दिस इज़ अ मान लो आप पंखा दिखा के कह रहे हो तो कहोगे this is a fan.
बॉल।
Glass दिखा के अगर कह रहे हो तो दिस इज़ अ ग्लास। अब अगर आपका बच्चा आपसे कोई चीज़ मांग रहा है, मतलब मुझे पानी चाहिए या फिर मुझे दूध चाहिए, तो अगर दूध चाहिए तो कहेगा आई वांट मिल्क। पानी चाहिए तो I want water. I want ball, मुझे बॉल चाहिए। आई वांट कलर, मुझे कलर चाहिए। अब अगर बच्चा चाहिए का इस्तेमाल नहीं कर रहा है या फिर कह रहा है मुझे पानी दो, तो कहेंगे गिव मी वाटर, मुझे पानी दो। गिव मी डॉल, मुझे गुड़िया दो। गिव मी टॉय या फिर गिव मी मिल्क। इस वीडियो में मैंने बहुत ही इजी सेंटेंसेस आपको बताने की कोशिश की है जो कि आप अपने छोटे से छोटे बच्चे से भी डेली कम्युनिकेशन में यूज़ कर सकते हो और बहुत ही आसानी से आप अपने बच्चे को अपनी मदर टंग के साथ-साथ इंग्लिश में भी बात करना सिखा सकते हो। अगला सेंटेंस है टाइम टू गो होम। जब कभी बच्चा बाहर खेल रहा होता है या फिर हम शॉपिंग मॉल में होते हैं या फिर कहीं बाहर होते हैं तो कहते हैं ना अब घर चलो, अब घर चलने का टाइम हो गया है, तो कहेंगे time to go home, time to go home. अब अगर आप बच्चे को कह रहे हो कि सोने के लिए जाना है तो इसे दो तरीकों से आप कह सकते हो, टाइम टू बेड या फिर time to sleep. Time to bed या फिर टाइम टू स्लीप। अगर बच्चे को कोई चीज़ पसंद है या फिर नापसंद है तो उसे कैसे बोलेगा? फॉर एग्जाम्पल बच्चे को अगर आइसक्रीम पसंद है तो कहेगा आई लाइक आइसक्रीम, या फिर कोई भी चीज़ पसंद है तो इसमें ऐड कर सकते हो आई लाइक दिस दैट, या फिर जब पसंद नहीं है तो कहेगा आई डोंट लाइक इट, या फिर I don't like ice cream, I don't like chocolate, I don't like vegetable. कुछ भी जो चीज़ बच्चे को पसंद नहीं है तो आई डोंट लाइक होगा, और अगर कोई चीज़ पसंद है तो आई लाइक होगा।
आज के इस वीडियो में इतना ही। Babies World India के educational series में हम आपके लिए लेके आ रहे हैं बच्चों के लिए ढेर सारे एजुकेशनल वीडियोस। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारे सारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।